अब स्त्री के पीछे पड़ गया है भेड़िया। जी हाँ दोस्तों, एक गजब का सरप्राइज मिला है आज stree 2 के इस गाने में, और माने कि मेरे लिए तो बहुत बड़ा सरप्राइजिंग पैकेज था। ना जाने अभी कौन-कौन से सरप्राइज होंगे। फिलहाल आज हम लोग बात करेंगे इस गाने की। एक नया गाना लॉन्च हुआ stree 2 मूवी में जिसका नाम है khoobsurat. माने कि इस गाने को कैसे इसमें डाला गया है और इस गाने के क्या मायने हैं, क्या ये गाना पिछले लास्ट जो भी स्त्री मूवी के गाने आए थे उनसे ऊपर निकल, यही सब हम लोग जानेंगे। तो प्लीज़ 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 मेरा पूरा वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लें। और आपको पता है यहाँ पे ओरिजिनल रिव्यू ही मिलता है, मैं जो कहता हूँ दिल से कहता हूँ। अगर आप किसी के भी फैन हैं मुझे इससे मतलब नहीं, अगर आपको सच्चा रिव्यू सुनना है तो प्लीज़ पूरा वीडियो ज़रूर देखें। तो ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं इस गाने का रिव्यू। आइए हुजूर, चढ़ाते हैं हम आप पे अपने इस वीडियो का सुरूर। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले इस सॉन्ग के बारे में बता दूं। इस सॉन्ग का नाम है khoobsurat और ये आया है stree 2 मूवी का आ, सॉन्ग है और आज ही लॉन्च हुआ है। इसके सिंगर vishal mishra हैं, इसमें कोरस पार्ट सचिन जिगर ने किया है और साथ में इसके वो जो लिरिक्स राइटर हैं अमिताभ भट्टाचार्य हैं और इसके म्यूजिक डायरेक्टर सचिन जिगर ही हैं। और माने कि मैं क्या बताऊं, और इस गाने के बारे में मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूं कि कैसे भेड़िया का स्त्री से मिलन हुआ, कैसे कैमियो हुआ है। इसके पीछे एक बहुत दिलचस्प एक क्लू है। वो क्लू क्या है मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, उसके लिए पूरा वीडियो ज़रूर देखें। सबसे पहले बात करते हैं गाने की। गाना शुरू होगा, आपको vishal mishra की आवाज़ सुनाई देगी। माने कि vishal mishra की आवाज़ काफ़ी अच्छी आवाज़ है, वो जो भी गाते हैं गाने को अपना बना के गाते हैं और बखूबी गाया भी इस गाने को है। कोई इतना खूबसूरत कैसे हो सकता है। और इसके लिरिक्स अमिताभ भट्टाचार्य जी ने लिखे हैं। लिरिक्स मुझे लगता है shraddha kapoor को ध्यान में रख के ही लिखे होंगे, क्योंकि एक समय shraddha kapoor मेरी क्रैश थी, ना जाने कितनों कितनों की क्रैश थी और अभी भी बहुत ही खूबसूरत हैं। ये गाना सच में वो shraddha kapoor पे बिल्कुल फिट बैठ रहा है। और मैं आपको एक बात और बताऊं, अगर आप किसी को भी प्यार करते हैं, आपको बहुत खूबसूरत लगता है, आप जाके ये गाना उसको सुना दीजिए, दिल से बोल रहा हूँ कि वो तो आपकी फ़ैन हो जाएगी। माने कि इस तरीके से एक खूबसूरती की तारीफ़ की गई है। ओवरऑल मुझे गाना अच्छा लगा, ओके ओके लगा, मैं बहुत अच्छा नहीं कह सकता because मुझे लगता है कि ये गाना और अच्छा हो सकता था, क्योंकि vishal mishra ने बहुत अच्छा गाया है नो डाउट, लेकिन कहीं ना कहीं मैंने इसमें अरिजीत सिंह सर को मिस किया है। और माने कि सबकी अपनी अपनी चॉइस हो सकती है, बाकी vishal mishra ने अच्छा ही गाया है। और बाकी अगर मैं बात करूं म्यूज़िक, सचिन जिगर सर ने म्यूज़िक बहुत अच्छा दिया, हर बार काफ़ी अच्छा म्यूज़िक देते भी हैं और इसका कोरस पार्ट मुझे बहुत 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 अच्छा लगा और म्यूज़िक में ट्रांजिशन बहुत अच्छे डाले गए हैं, मिक्सिंग मास्टरिंग और जो भी लेवल्स हैं काफ़ी अच्छे रखे गए हैं। आप सुकून से सुनिए, आपको सच बोल रहा हूँ, आप खो जाएंगे इस गाने में। बट ओके ओके मुझे लगा। और अब मैं बात करूंगा वीडियो की। देखिए वीडियो में आप जैसे देखिए कि वरुण धवन का कैमियो है। वरुण धवन को आपने भेड़िया में देखा था, जैसे गाना स्टार्ट होगा उसमें दिखाएंगे स्त्री और भेड़िया का मिलन, माने कि भेड़िया में भी उसके पास सुपर पावर थी। और अगर आपको ना याद हो तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि भेड़िया मूवी में एक ठुमकेश्वरी सॉन्ग था। जब सॉन्ग एंड होता है तो उस एंडिंग सॉन्ग में जब कृति सेनन हट जाती है तो थोड़ी देर के लिए shraddha kapoor आती हैं। मुझे लगता है दस पंद्रह सेकंड का उनका रोल होता है, इसी ड्रेस में होती है, माने कि वहीं से डायरेक्टर ने सोच रखा था कि कैसे इसको मिलाना है। तो काफ़ी अच्छा कनेक्शन देखने को मिल रहा है और मुझे लगता है कि अभी इसमें और भी कैमियो देखने को मिलेंगे। और हाँ, राजकुमार राव की भी एंट्री हुई है। कैसे राजकुमार राव आते हैं और वरुण धवन को देख के ज्वेलियस हो जाते हैं और दोनों में कंपटीशन होता है, दोनों स्त्री के पीछे पड़े आते हैं। आखिरी में स्त्री तो अपनी भूत बन के गायब हो जाती, चुड़ैल बन के। और वरुण धवन और shraddha kapoor की जोड़ी मुझे बहुत अच्छी लग रही है और राजकुमार राव और shraddha kapoor तो अच्छे लगते ही हैं। अब आप लोग बताइए, आपको वरुण धवन shraddha kapoor की जोड़ी अच्छी लगी या राजकुमार राव shraddha kapoor की? और ये मूवी पंद्रह अगस्त को लॉन्च हो रही है, कौन-कौन देखने जा रहा है नीचे comment करके ज़रूर बताएं और आप लोगों को गाना कैसा लगा ये भी ज़रूर बताएं। जय माता दी, जय हिंदुस्तान, लव you a lot.